अपने फूल बॉडी को कैसे बिल्कुल ग्लासी बना सकते हो मिंटो में केवल एक आम से तो फ्रेंड्स यह आम है मेरे घर के पीछे एक बगान है तो वहां पे आम का पीड़ है तो वस मैंने नैचुरल आम लिया है आप मार्केट वाली भी आम ले सकते हो ठीक है मैं यह नहीं बोल रही हूं कि आपको बिल्कुल आप पेड़ का ही पका हूँ आम लेना है तो यहां पर देख सकते हो यह आम मैंने प्यूरी मतलब ले लिया उसे अच्छे से छिल के मैंने इसे मैस कर लिया था तो यहां पर अपने फेस के एकॉर्डिंग अपने बॉडी के एकॉर्डिं तो यहां पे हम डाल लेंगे थोड़ा सा चीनी चीनी आपको दरदरा लेना है आप चाहे तो पीसी भी ले सकते हो बट यह तो दरदरा जो मैंने चीनी लिया उसमें अच्छे से मेल्ट होई जाएगा क्योंकि इसे मैं फ्रीज में स्टोर करने वाली हूं दस-पंदर मिनट के लिए और यहां पे आपको ले लेना है कच्चा दूद अगर कच्चा दूद आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल दूद भी ले सकते हो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसे क्या करने है आपको 15-20 मिनट के लिए आपको फ्रीज में रख देना अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे डायरेक्ट भी लगा सकते हो तो आप इसे 10 मिनट के लिए रख सकते हो फ्रीज में इसे क्यवल ठंडी करनी है ठीक है क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है, गर्मी के मौसम में ही आम आते हैं, मार्केट में मिलते हैं, तो आप इससे भी अच्छा पैक रेडी करके अपनी फेस की सारी टैनिंग को दूर कर सकते हो, इसकी इनके काले दाग धबे को दूर कर सकते हो, इसकी इनको ब्राइट बना सकते हो हम घर पे जो भी पैक रेड़ी करके लगाते हैं वो 100% नैचुरल होता है हमारे स्कीन के साथ बिना किसी खिलवार के हम यह पैक रेड़ी करते हैं और यह आपकी स्कीन को कोई हार्म भी नहीं पहुचाता है क्योंकि मार्केट से जो हम महेंगी महेंगी ट्रीटमेंट लेते हैं क्रीम लाते हैं तो वहाँ स्कीन को हर्म पहुचाता है इसकीन को देखियेगा आप कुछ दिन आप लगाँ गड़ी जब आप उसे लगाना चोड़ दोगे तो आपकी स्कीन ऊटा कि लोग हो जाएगी तो इसलिए बोलते हैं नैच्रोल तरीके इसे आपने स्कीन को ब्राइट healthy pack ready करके लगाई अपने face में काफी अच्छा रिजल देखने हैं आप इसे चाहे तो daily आप लगा सकते हो क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है आप चाहे तो क्यों माइंगो की प्यूरी भी apply कर सकते हो full body में अपने face पे तो इसके बाद इस फ्रेंड्स आप लगाने के बाद आपक अपने face में क्या लगाते हो क्योंकि आपकी skin इतनी glassy हो जाएगी ना क्योंकि मतलब जैसे माइंगो में जो आपको आपकी skin को bright बनाने में help करेगा आपकी skin के काले दाग धबे को remove करने में help करेगा तो यहां पर देख सकते मेरा massage complete हो चुका था तो मैं यह pack ready करके मैं मतलब इसी pack को मैं अपने face पे apply करके मैं छोड़ दूँगी आप इसे अपने हातों पैरों अपने neck area में आप लगा सकते हो बहुत easy तरीके से लग जाता है तो यहां पर देख सकते हो बिल्कुल मतलब इतना chicken heart is में हो रखा है ना कि आपकी skin बिल्कुल soft soft हो जाएगी तो यहां पर इसे 10-15 मिनिट के लिए आप छोड़ सकते हो ड्राय होने के लिए और ड्राय होने के बाद देखोगे ना कि हमारी skin बिल्कुल natural तरीके से sign करने लगेगी और हातों में भी लगाने के बाद थोड़ा सा मसाज देना है मसाज देने से क्या आई ना friends हमारे हातों पैरों की मसाज कर लेने अपने फेस को फिर से मसाज करना है मसाज जीतना करोगे आपकी स्कीन को उतना टाइनिंग दूर होगी आपकी फेस को उतना रिलाक्स फील होगा 100% रिजल देखने को मिलता है friends आप इसे लगा सकते हो बिलकुल natural है बिना किसी sad effect है अगर आपकी स्कीन में किसी चीज से अलरजी है तो प्लीज आप किसी से कंसल्ट कर कर लगाए कोई भी चीज तो यहां पर स्कीन के लिए कावी फायदेमंद होती है यह आम क्यूंकि मौसम सीजन में ही आते हैं यह आम तो आप अपनी स्कीन को ब्राइट बना सकते हैं तो इस स्कीन को ना फिर नॉर्मल से हो गया इस स्कीन में एक खिली खिली सी मतलब निखार सी आ रही है क्योंकि जब मैंने पहले जब नहीं लगा था तब की स्कीन देख सकते हो अभी की स्कीन देख सकते हो काफी डिफ्रेंट्स है और बिना फिल्टर वाली वीडियो फ्रेंट्स आप लों को कैसा लगा